हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे VOC versus BSCR full stats plus info, यानी कि VOC Rotterdam versus BSC rehberge 1945 के बीच जो ECL T10 का ग्रुप ई का मैच नंबर वन खेला जाना। ये मैच जो है आपको 9 मार्च को शाम के साढ़े तीन बजे से स्टार्ट होती हुई दिख जाएगी। वेन्यू सेम है और यहाँ पे बैटिंग फील्ड में विकेट देखने को मिलेगी। एवरेज स्कोर 130 के आसपास आपको दिख जाएगी। बाकी जो भी अपडेट या फाइनल टीम रहती है वो आपको टेलीग्राम में मिल सकती है। अगर टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से जुड़ जाएंगे। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। बात कर ले VOC rotterdam की, तो ये टीम है नीदरलैंड की। इनके तरफ से टीम डिकॉक ओपनिंग कर सकते हैं, जो कि एक विकेट कीपर बल्लेबाज है। थोड़ी सी विकेट कीपिंग ना करे तो थोड़ी सी गेंदबाजी कर सकते हैं। पिछले ECL के आप यहाँ पे लास्ट के तीन मैचेस दे सकते हैं। ECL 22 और 23 में 14 मैचेस में दो सौ चौरानवे रन, दो हाफ सेंचुरी, 26 के एवरेज से प्लस चार ओवर की गेंदबाजी, एक विकेट है। ओवरऑल EUROPEAN T10 में 21 मैचेस में तीन सौ तिरासी रन है, दो हाफ सेंचुरी है और एक विकेट है। रिसेंट फॉर्म में देखेंगे यहाँ पे कुछ अच्छे प्लेयर्स खेल रहे थे तो ये ओपनिंग नहीं कर रहे थे, नंबर तीन चार पाँच पे आ रहे थे जहाँ पे इनको ज़्यादा बल्लेबाजी मिल नहीं रही थी। रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा ख़राब ही रहा है, आठ मैचेस में अठहत्तर रन है पंद्रह के एवरेज से। अब इनके साथ एक नया नाम आपको ओपनिंग करते हुए दिख सकता है, पीटर रिकॉर्डन। 2023 डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर इन्होंने सारे मैचेस में लगभग ओपनिंग किए हैं। चार मैचेस में 124 रन बनाए थे टी ट्वेंटी के अंदर, एक हाफ सेंचुरी था, इकतालीस का एवरेज। खिलाड़ी मुझे ठीक ठाक लगे, ट्राइबल रहेंगे। जेल्टे शॉनमाइन हैं जो कि आपको वन डाउन आते हुए दिख जाएंगे, प्लस दो ओवर की गेंदबाजी और डेथ ओवर में गेंदबाजी। एक सीबीसी के अच्छे ऑप्शन है। ECL उन्नीस, दो हज़ार बाईस और 2023 में उन्नीस मैचेस में दो सौ संतानवे रन है, सत्ताईस के एवरेज से, प्लस सोलह विकेट है। बाकी ओवरऑल आप रिकॉर्ड देख सकते हैं। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो बल्लेबाजी आ नहीं रही थी, कुछ अच्छे प्लेयर्स क्लब के लिए खेल रहे थे जो कि यहाँ पे उपलब्ध नहीं है। बाकी इन्होंने गेंदबाजी ठीक ठाक किए थे। सात मैचेस में बहत्तर रन है रिसेंट टाइम में डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर, प्लस सात विकेट है, इंटरनेशनली भी खेल चुके हैं। फ्रांकोइस फौरी हैं जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे, नंबर चार पे आ सकते हैं या तो फिर डायरेक्टली आपको ओपनिंग भी करते हुए दिख सकते हैं। यहाँ पे डायरेक्टली आपको टीम डिकॉक या फिर पीटर रिकॉर्डन के जगह पे डायरेक्टली ओपनिंग करते हुए दिख सकते हैं फ्रैंकस फौरी। ध्यान रखिएगा, विकेट कीपर बल्लेबाज है। ECL में खेले हैं, नंबर चार पे बल्लेबाजी कर रहे थे, इस कारण से मैं इनको नंबर चार पे रखा हूँ। बट रिसेंट टाइम में इन्होंने ओपनिंग की है, ओपनिंग करके अच्छे पारियाँ भी खेले हैं, अच्छे जो है इनका जो है अच्छा रिकॉर्ड भी है। नौ मैचेस में 260 रन है डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर, तीन हाफ सेंचुरी है, जिनमें कि दो हाफ सेंचुरी लास्ट के तीन मैचेस में है, तो ध्यान रखिएगा इस प्लेयर का। पैट्सी फेल्चर है, नंबर चार पाँच के आसपास आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। ECL 2022 में जब खेले थे नंबर चार पे बल्लेबाजी कर रहे थे, प्लस डेथ ओवर में भी गेंदबाजी डाल रहे थे। ECL उन्नीस और बाईस में खेले हैं, तेरह मैचेस में अठहत्तर रन है, प्लस आठ विकेट है, खिलाड़ी शानदार है, सीबीसी के चॉइस में रहेंगे। रिसेंट फॉर्म जीरो एक और एक, यहाँ पे न्यू बॉल से बॉलिंग कर रहे थे, पूरे ओवर नहीं मिले थे बट खिलाड़ी यहाँ पे अच्छा कर सकते हैं। नौ मैचेस में चार विकेट है, यहाँ पे गेंद बल्लेबाजी नहीं मिल रही थी। जेम्स लेरी ये खिलाड़ी बाहर फॉरनर प्लेयर्स है, इनके तरफ से खेलेंगे। इनका जो रिकॉर्ड मिला है मेरे हिसाब से खेलने चाहिए और अच्छा करके जा सकते हैं। सोलह मैचेस में एक सौ तेरह रन है, प्लस गेंदबाजी थोड़े से कम किए हैं। अब सोलह मैच के हिसाब से देखेंगे ये O D D T twenty दोनों को मिला के छः विकेट है, इकतीस ओवर की गेंदबाजी। पूरे गेंदबाजी नहीं कर रहे थे बट यहाँ पे अच्छा करते हुए देख सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में कम सिलेक्शन के साथ मिल जाएगा। शहीद मुसैब जमील है, ई सी एस दो हज़ार इक्कीस बाईस में खेले हैं, तीन मैचेस में छियालीस रन है। बाकी रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो दस रन, पंद्रह रन प्लस एक विकेट, यहाँ पे जीरो विकेट। छः मैचेस में इकहत्तर रन है प्लस पंद्रह ओवर की गेंदबाजी, तीन wicket. Left arm spin bowling करते हैं, ज़्यादा गेंदबाजी करते नहीं है। डिवीजन टू का रिकॉर्ड इनका बहुत अच्छा है, वहाँ पे बल्लेबाजी गेंदबाजी बहुत शानदार किए हैं। ये डिवीजन वन का रिकॉर्ड है, इंटरनेशनली भी खेलते हैं। टॉम डिवेट आपको बैटिंग सेक्शन में मिलेंगे, सत्रह साल के हैं बट अंडर सेवनटीन लेवल पे इन्होंने अच्छा किया है। आप देखें यहाँ पे गेंदबाजी भी पूरी कर रहे थे प्लस बल्लेबाजी तो one down two down three down आ रहे थे, तो ध्यान रखिएगा इन सब प्लेयर्स के। बट यहाँ पे आई थिंक कि इतना मौका ना मिले क्योंकि अंडर सेवनटीन के प्लेयर्स हैं। रामदास उपाध्याय हैं जो कि आपको दो ओवर की गेंदबाजी देंगे, जिनमें कि एक ओवर डेथ में रहेगा, एक ओवर मिडिल ओवर में आ सकता है। ई सी एल उन्नीस बाईस तेईस में उन्नीस मैचेस में छब्बीस ओवर की गेंदबाजी, चौदह विकेट है। रिसेंट फॉर्म दो विकेट, चार विकेट, एक विकेट। डेथ ओवर में कंटिन्यू डाल रहे हैं, आठ मैचेस में बारह विकेट निकाले, खिलाड़ी अच्छे हैं। आसिफ हुसैन बख्श ये लेफ्ट आर्म स्पिन बॉल करके देंगे, दो ओवर कंफर्म देते हैं, आठवां ओवर भी डाल लेते हैं, तो खिलाड़ी शानदार है। छः मैचेस में दो पिछले सीजन ई सी एल के तीन विकेट निकाले थे, पूरे ओवर किए थे। ओवरऑल चौदह मैचेस में चौदह विकेट है, रिसेंट फॉर्म एक विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, खिलाड़ी शानदार है, बिल्कुल ट्राइबल रहेंगे। आदित्य जैन मात्र पंद्रह साल के हैं बट इन्होंने सीनियर लेवल पे खेल चुके हैं और सीनियर लेवल पे इन्होंने विकेट भी पूरे पूरे निकाले और पूरे चार ओवर इनसे गेंदबाजी करवाई जा रही थी। आप यहाँ पे देख सकते हैं नौ मैचेस में दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर पूरे ओवर की गेंदबाजी करके बारह विकेट निकाले, इकोनॉमी शानदार है। इस कारण से मैं इनको प्लेइंग इलेवन में रखा हूँ, आपके लिए डिफरेंशियल साबित हो सकते हैं। ऑफ स्पिनर है, देखिए स्पिन को थोड़ा सा यहाँ पे कम हेल्प है बट ये खिलाड़ी जब विकेट लेंगे तो सीधे दो तीन विकेट लेके जा सकते हैं। बेंच में जो प्लेयर्स रखा हूँ शेवी वन डेंगन है जो कि बीस साल के ही हैं, ई सी एल बाईस तेईस में खेले हैं, तेरह मैचेस में आठ ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट है, ओवर कटते हैं इनके। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो जीरो विकेट, एक विकेट और यहाँ पे एक विकेट है, न्यू बॉल से बॉलिंग कर लेते हैं। तीन मैचेस में जो है दो विकेट निकाले हैं। डिवीजन टू से चार मैचेस में आठ विकेट निकाले, तो डिवीजन टू का रिकॉर्ड अच्छा मिलेगा क्योंकि यहाँ पे जूनियर प्लेयर्स खेलते हैं। आर्थर कोपेजान है, टीम चाहे तो खिला सकती है। ई सी एल दो हज़ार तेईस में दो मैचेस में तीन ओवर की गेंदबाजी किए थे, खेलने के वैसे चांस हैं। डिवीजन टू से खेले हैं तो वहाँ पे इन्होंने दो विकेट निकाले हैं। रोहन मलिक लेग स्पिनर है, तीन मैचेस में ई सी एल के अंदर तीन ओवर की गेंदबाजी, दो विकेट है। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर ना बल्लेबाजी ना गेंदबाजी। डिवीजन टू से खेले हैं जब तो देखिए आठ मैचेस में बीस ओवर की गेंदबाजी, आठ विकेट, तो ये फर्क है। डिवीजन वन से सीनियर के साथ खेलने पर कुछ मिला नहीं और डिवीजन टू से जब खेले तो सीधे आठ विकेट लेके गए, गेंदबाजी भी मिली थी। बोरिस वाइज मेरे हिसाब से अभी के लिए ये बेंच पे रहेंगे। ई सी एल बाईस में खेले हैं, सात मैचेस में तेरह रन है। डिवीजन टू से जब खेलते हैं तो थोड़ी सी गेंदबाजी भी करते हैं, मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं। अब इनके अगेंस्ट जो खेलेगी टीम, जो कि जर्मनी की टीम है और एक अच्छी टीम है, भले ही वो टीम नीदरलैंड के हो, नीदरलैंड में क्रिकेट का लेवल बहुत अच्छा है, बट जर्मनी का जो प्लेयर्स है वो भी कम नहीं है। इनके तरफ से देखिए शाहनवाज अहमद ओपनिंग कर सकते हैं। वैसे ई सी एस दो हज़ार बीस इक्कीस में खेले हैं, उन्नीस मैचेस में दो हाफ सेंचुरी भी लगाए हैं बीस के एवरेज से। रिसेंट फॉर्म बहुत ही ख़राब रहा है, आप लास्ट के तीन मैचेस में देखेंगे दहाई का अब आंकड़ा भी नहीं छू पाए हैं, सिंगल डिजिट में स्कोर है। बारह मैचेस में एक सौ इकतालीस रन है, बारह के एवरेज से मात्र, ना ही कोई हाफ सेंचुरी, हाई स्कोर फोर्टी नाइन का है। नदीजुबुल्ला यासिर, ये खिलाड़ी बल्लेबाजी से ज़्यादा हिट है, गेंदबाजी से ओवर इनके कटते हैं। अगर गेंदबाजी पूरी कर लेना दो ओवर तो ये एक सी बी सी के बेहतरीन ऑप्शन रहेंगे इस मैच में, बट इनके ओवर ज़्यादातर कट जाते हैं। आप देख लीजिए ई सी एस बीस से लेकर बाईस तक में बीस मैचेस खेले हैं और मात्र आठ ओवर की गेंदबाजी की है। वैसे रिसेंट फॉर्म में भी देखेंगे एक ओवर यहाँ पे देखिए चार ओवर किए, यहाँ पे नहीं किए। बारह में से यहाँ पे भी मात्र सात ओवर की गेंदबाजी की है, ग्यारह विकेट जरूर निकाले हैं। बल्लेबाजी से हिट है, एक सेंचुरी और दो हाफ सेंचुरी लगाए हैं। खिलाड़ी अच्छे हैं, बिल्कुल आप ट्राई करके जाएंगे अपनी टीम में, सी बी सी भी ट्राई कर लेंगे इनको। समटाइम डेथ ओवर में जब भी गेंदबाजी करते हैं ना ये, तो डेथ ओवर में आ जाते हैं गेंदबाजी करने के लिए, ये एक एडवांटेज रहेगा नदीबुल्ला यासिर का, आप सी बी सी ट्राई कर सकते हैं। वन डाउन एक्सेप्टेड है जाफर लुकमान का, ई सी एस बीस और इक्कीस में खेला है, सोलह मैचेस में एक सौ चालीस रन है। गेंदबाजी से उतना कुछ खास नहीं, गेंदबाजी ज़्यादा करते नहीं है। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, सात मैचेस में तिरासी रन है, प्लस यहाँ पे भी एक ओवर की गेंदबाजी, उतना कुछ खास रिकॉर्ड है ही नहीं। इमरान चौधरी दो ओवर की गेंदबाजी आपको कंफर्म देंगे, प्लस नंबर चार से पाँच पे बल्लेबाजी देंगे। ई सी एस में बीस मैचेस में जो है एक हाफ सेंचुरी है, दो विकेट है, दो सौ दस रन बनाए हैं। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों कर रहे हैं, सी बी सी के ऑप्शन में रहेंगे, न्यू बॉल से बॉलिंग करते हैं, आपको पहला दूसरा ओवर डालते हुए दी जाएंगी। जो एक हार्ड हिटर प्लेयर है साजिद लियाकत, बाई चांस अगर ये आपको टॉप ऑर्डर में दिख जाए नंबर तीन चार पे, तो आप इनको डायरेक्टली सी बी सी ट्राई करेंगे। ई सी सी के बड़े टूर्नामेंट में छः में से छः मैचेस में बॉलिंग किए थे, इकोनॉमी ख़राब रही थी, बट यहाँ पे अच्छा करके जा सकते हैं। ई सी एस बीस इक्कीस में बीस मैचेस में पंद्रह विकेट प्लस दो सौ सत्तर रन भी बनाए थे। रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है। नंबर छः पे बल्लेबाजी कर रहे थे, ये टी ट्वेंटी है, बस आप ये जान लीजिए टी टेन में थोड़ा सा ऐसे प्लेयर्स ऊपर आ सकते हैं। और टी ट्वेंटी में इन्होंने बहुत अच्छी शानदार पारियाँ भी खेली है, तीन हाफ सेंचुरी, इकतीस का एवरेज है, प्लस बारह विकेट है। न्यू बॉल और डेथ ओवर में भी गेंदबाजी कर लेते हैं, टी ट्वेंटी और ई सी आई में भी खेल चुके हैं। Nuruddin Mujaddi left arm medium fast bowler, दो ओवर की कंफर्म गेंदबाजी देंगे, जिनमें कि आपको न्यू बॉल और डेथ ओवर दोनों देखने को मिल जाएगा। रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, बारह मैचेस में एक सौ अंठानवे रन, उन्नीस विकेट है। ओवरऑल आप रिकॉर्ड देख लेंगे तो तेईस मैचेस में सोलह विकेट है, प्लस बल्लेबाजी भी हिट लगा लेते हैं, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे। आप चाहे तो सी बी सी कर सकते हैं। अली भट्ट एक ऐसे प्लेयर्स है जो कि ऑलराउंडर सेक्शन में मिलेंगे, बहुत ही बड़े हार्ड हिटर प्लेयर्स है, फिनिशिंग के रोल में दिख जाएंगे। बारह मैचेस में ई सी एस के अंदर पंद्रह ओवर की गेंदबाजी है, सात विकेट है, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है। लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करते थे नंबर सात आठ पे, पर यहाँ पे भी इन्होंने अच्छे खासे हिट लगाए हैं। बारह मैचेस में दो सौ अठारह रन, एक हाफ सेंचुरी प्लस चार विकेट है। कासिफ मोहम्मद खेलते भी तो मैं ज़्यादा ध्यान दूंगा नहीं, कभी-कभी टॉप ऑर्डर में आ जाते हैं, बट खिलाड़ी का रिकॉर्ड उतना कुछ खास है नहीं, चाहे रिसेंट फॉर्म देख लीजिए या फिर ई सी एस का रिकॉर्ड देख लीजिए। रॉनसन मोलियल को मैं रखा हूँ, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करके जा सकते हैं, आपके लिए डिफरेंशियल चॉइस रहेंगे। ई सी एस बीस इक्कीस में आप देखेंगे सात मैचेस में दस ओवर की गेंदबाजी तीन विकेट है। रिसेंट फॉर्म चार ओवर की गेंदबाजी एक विकेट, यहाँ पे एक विकेट, दो मैचेस में एक विकेट निकाले हैं, आपको दो ओवर की गेंदबाजी दे के जा सकते हैं। जावेद इकबाल राणा खेलते हुए तो मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दूंगा। ई सी एस में जो है बीस में से उन्नीस मैचेस में ज़रूर बॉलिंग किए हैं, बट अभी एज इनका देखेंगे तो थोड़ा सा एज ज़्यादा है, इस कारण से अभी फ़िलहाल रिसेंट के मैचेस में इन्होंने एक भी मैच में बॉलिंग नहीं किए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। फरीद शाह ऑफ स्पिनर हैं, एक आधी ओवर डालने आ सकते हैं। ई सी एस इक्कीस में दो मैचेस में चार ओवर की गेंदबाजी एक मेडन छः विकेट है। रिसेंट फॉर्म भी वैसे अच्छा है, आप ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ग्यारह में से ग्यारह विकेट निकाले हैं। बेंच में जो प्लेयर्स हैं इनमें से एक प्लेयर्स मिलेंगे Paras Chaudhary, right arm leg spin bowling करते हैं। स्पिनर को हेल्प कम है, बट ये खिलाड़ी आपको टॉप ऑर्डर में आकर बल्लेबाजी भी दे के जा सकते हैं। ट्राइबल रहेंगे जीएल में। सुरेश बोंगारी हैं, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर आप देखेंगे ये भी लेग स्पिनर खेलने के कम चांस है, सात मैच इसमें नौ विकेट निकाले हैं, गेंदबाजी ठीक ठाक कर लेते हैं। सलमान अजहर खेलते हुए तो मैं ज़्यादा ध्यान दूंगा नहीं। अब हम चलेंगे अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस वहीं पे करेंगे। बात कर ले यहाँ पे देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन के, तो विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको मिल जाएंगे टीम डी कॉक, एफ फौरी और के महमूद। इनमें से देखिए टीम डी कॉक के हाई चांस है ओपनिंग आने के, ई सी एल वगैरह में ओपनिंग ही करते हैं, बट रिसेंट टाइम में इनको ओपनिंग नहीं मिला था और फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, फिर भी खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पार्ट टाइम गेंदबाजी भी कर लेते हैं अगर विकेट कीपिंग नहीं करेंगे। हाई चांस है कि विकेट कीपिंग ये नहीं करेंगे, विकेट कीपिंग करेंगे एफ फौरी। और एफ फौरी के बारे में बता दें, खिलाड़ी आपके लिए डिफरेंशियल रहेंगे, रिसेंट फॉर्म बहुत ही अच्छा है, नंबर चार पे बल्लेबाजी किए थे last season, but recent time में ओपनिंग भी कर रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा एफ फौरी का डायरेक्टली ओपनिंग में मेंशन रहे तो आप बिल्कुल टीम में ट्राई कर लीजिएगा। के मोहम्मद खेलते भी तो ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, अभी के लिए मैं टीम डी कॉक को लेके गया हूँ। बाकी देखिए यहाँ से जो है बैटिंग सेक्शन, बैटिंग सेक्शन से देखिए दो प्लेयर ऐसे हैं जिनको आप ट्राई कर सकते हैं। देखिए एक तो इनके ओपनर पी रिकर्डन, जो कि मेरे हिसाब से ओपनिंग करने चाहिए, बाकी अगर हो सकता है टॉप फोर में भी आ जाए, बट खिलाड़ी ओपनिंग आने के चांस है, इस कारण से मैं इनको ट्राई करूंगा। बट यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है high selected players S Ahmed, recent form बहुत ही ख़राब है, इस कारण से मैं इनको ड्रॉप करके जा रहा हूँ और यहाँ पे मैं पी रिकर्डन को लेके जा रहा हूँ। बट यहाँ पे और भी प्लेयर्स हैं जिनके बारे में आपको जानना जरूरी है। जे लुकमान वन डाउन से टू डाउन एक्सेप्टेड है, खिलाड़ी ठीक ठाक है, बल्लेबाजी से गेंदबाजी ज़्यादा करते नहीं हैं, आप ये जान लीजिए गेंदबाजी नहीं करेंगे। एस मुसब्बिल जमील का जो है नंबर चार पाँच पे आ सकते हैं, बैटिंग ऑर्डर को देख लेंगे, थोड़ी सी गेंदबाजी भी करने के चांस हैं, but left arm orthodox spinner VOC के टीम में ऑलरेडी एक अच्छे प्लेयर्स उपलब्ध है, इस कारण से इनके भी बॉलिंग करने के कम चांस है। सलमान अजहर खेलते हुए तो ध्यान नहीं देना है। पी चौधरी ये एक आपके लिए जीएल की पिक रहेगी, बट अभी खेलने के कम चांस है, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों कर लेते हैं, टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी प्लस लेग स्पिन गेंदबाजी। एस वन वेंगटन लास्ट जो है पिछले ईसीएल में आई थिंक कि और ईसीएल के तेरह में से आठ मैचेस में बॉलिंग किए थे, एक आधी ओवर डाल लेते हैं। टीम डी वेट अंडर सेवनटीन के प्लेयर्स है, रिकॉर्ड ठीक ठाक है, जीएल में ट्राई कर सकते हैं। बी हॉज खेलते हुए तो ज़्यादा ध्यान देना नहीं है। तो अभी के लिए मैं पी रिकर्डन और यहाँ से एस अहमद में से सोच रहा हूँ, मैं अभी के लिए पी रिकर्डन को ही लेके जा रहा हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन नदीबुल्ला यासिर बल्लेबाजी ओपनिंग करेंगे, प्लस गेंदबाजी से श्योर नहीं है कि पूरे करेंगे या एक ओवर करेंगे या ना भी करें, ऐसा भी हो सकता है। प्रॉपर ऑलराउंडर प्लेयर्स है नहीं, बट हो सकता है एक आधी ओवर डाल जाए। खिलाड़ी बल्लेबाजी से बहुत शानदार है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है। जेल्टे शॉनमाइन वन डाउन प्लस दो ओवर की गेंदबाजी, डेथ ओवर की गेंदबाजी इंपॉर्टेंट है। साजिद लियाकत इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है मेरे हिसाब से, खिलाड़ी अच्छे हैं। इमरान चौधरी आपको वन डाउन से टू डाउन सीबीसी के एक अच्छे ऑप्शन है, प्लस दो ओवर की कंफर्म गेंदबाजी। साजिद लियाकत के भी दो ओवर की कंफर्म गेंदबाजी। और यहाँ से ए बट एक ऐसे प्लेयर्स है जो कि लास्ट टाइम डिसीजन रहेगा, आप इनके जगह पे किसी और को ले सकते हैं। आदित्य जैन वैसे खिलाड़ी अच्छे हैं और बॉलिंग थोड़ी बहुत कर लेते हैं, बट मेरे हिसाब से अभी इनके खेलने के कम चांस है। पी फेल्चर दो ओवर की गेंदबाजी करेंगे। जे लेरी का ध्यान रखिएगा, आपको मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी प्लस दो ओवर की गेंदबाजी देके जा सकते हैं, खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट काम करके जा सकते हैं। तो एक प्लेयर का चॉइस आपके पास है। बाकी यहाँ पे एन मोजड्डी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है, रामदास उपाध्याय इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है, ए हुसैन बैक्स जो कि लेफ्ट आर्म स्पिन बॉलिंग करके जाएंगे, ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है। एक प्लेयर्स आपको खुद से लेना, फरीद शाह ऑफ स्पिनर है, मेरे हिसाब से इनके ओवर कर सकते हैं। जे इकबाल राणा पहले गेंदबाजी करते थे, अभी फ़िलहाल के लिए ये गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं रिसेंट टाइम में, एज थोड़ा ज़्यादा भी है इस कारण से। यहाँ पे देखिए रॉनसन मुलाइल आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, लेफ्ट आर्म स्पिन बॉलिंग करके जा सकते हैं, ध्यान रखिएगा इस प्लेयर्स का। बाकी यहाँ से एक ऑपिजन को खिलाता है तो ये भी ट्राइबल रहेंगे। तो ये कुछ ऑप्शन है जिनके जगह पे आप किसी को ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं। एफ फौरी का खास करके ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ से अभी के लिए मैं ए बट को लेके अभी के लिए टीम सेव कर रहा हूँ। बाकी हो सकता है मेरे फाइनल टीम में जे लेरी या फिर कोई और भी हो सकता है। अभी के लिए मेरी जो टीम बनी है कुछ इस प्रकार से बनी है। बात कर ले यहाँ पे सीबीसी की, तो लोग सीबीसी कर रहे हैं एन यासिर को, बीसी कर रहे हैं जे सॉल्टेमाइन को। बट यहाँ पे देखिए एन यासिर का थोड़ा सा कंफर्म नहीं है कि कितने ओवर गेंदबाजी करेंगे, बट जो सेफ पिक है मैं अभी के लिए वही कर रहा हूँ। मेरी भी captaincy S Nasir, vice captaincy J सॉल्टमैन के साथ जा रही है। बट यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है साजिद लियाकत और इमरान चौधरी का, जिनको आप सीबीसी ट्राई कर सकते हैं, एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे। तो ये कुछ ऑप्शन है और कुछ ऐसे प्लेयर्स है जो आपके लिए रेफरेंशियल साबित हो सकते हैं, आप उनको ट्राई करेंगे। तो अभी के लिए ये टीम है। बाकी जो भी अपडेट या फाइनल टीम रहती है वो आपको टेलीग्राम में देखने को मिल सकती है। उम्मीद करता हूँ मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया हूँ और कुछ हेल्प हुई है। सबसे पहले वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.